Bollywood actress Amisha Patel, जिन्होंने सिनेमा जगत में अपनी शुरुआत फिल्म कहो ना प्यार है से की, ने आते ही दर्शकों का दिल जीत लिया। उनकी मासूमियत और अभिनय ने हर किसी को उनका दीवाना बना दिया। इसके बाद उन्होंने फिल्म गदर, एक प्रेम कथा में सकीना का किरदार निभाकर दर्शकों का दिल एक बार फिर जीत लिया। इस फिल्म की लोकप्रियता ने उन्हें एक नई पहचान दी। इसके साथ ही उन्होंने हमराज और आपकी खातिर जैसी फिल्मों में भी बेहतरीन अभिनय किया, जो उनके करियर की सफल फिल्में रहीं। लेकिन जितनी चर्चा अमीषा ने अपनी अदाकारी से बटोरी, उससे कहीं ज्यादा वो अपनी निजी जिंदगी को लेकर सुर्खियों में रहीं। 9 जून 1975 को मुंबई में जन्मी अमीषा ने अपनी जिंदगी में कई उतार चढ़ाव देखे। करियर की ऊंचाइयों के साथ साथ उनकी पर्सनल लाइफ भी हमेशा चर्चा का विषय रही है। हम amisha patel की लव लाइफ पर नजर डालते हैं। अमीषा के जीवन में कई बार प्यार की एंट्री हुई, लेकिन हर बार किसी न किसी कारणवश वो रिश्ते लंबे समय तक नहीं चल सके। amisha patel की लव लाइफ की बात करें तो उनका नाम कई मशहूर शख्सियतों के साथ जुड़ चुका है। सबसे पहले जब उन्होंने कहो ना प्यार है से बॉलीवुड में कदम रखा तो हर कोई उनका दीवाना हो गया। इसके बाद गदर, एक प्रेम कथा में उन्होंने अपनी अदाकारी से लोगों का दिल जीत लिया। जितनी चर्चा उन्होंने अपनी फिल्मों से बटोरी, उतनी ही सुर्खियों में वे अपनी निजी जिंदगी की वजह से भी रहीं। amisha patel ने अपने करियर के साथ-साथ अपनी फिटनेस का भी खूब ख्याल रखा। आज भी वे इतनी फिट हैं कि नई नवेली हीरोइनें भी उनसे प्रेरणा लेती हैं। 49 साल की उम्र में भी उनकी फिटनेस और खूबसूरती के आगे उम्र का अंदाजा लगाना मुश्किल है। amisha patel का नाम फेमस डायरेक्टर और सुष्मिता सेन के एक्स बॉयफ्रेंड विक्रम भट्ट के साथ जुड़ा। amisha patel और विक्रम भट्ट की लव स्टोरी बॉलीवुड के चर्चित अफेयर्स में से एक रही है। ये कहानी उस समय की है जब amisha patel ने फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा था और विक्रम भट्ट पहले से ही एक स्थापित निर्देशक थे। दोनों का रिश्ता प्यार, विवाद और दिलचस्प घटनाओं से भरा रहा, जिसने काफी सुर्खियां बटोरी। amisha patel की और विक्रम भट्ट की मुलाकात साल 2000 में हुई थी, जब अमीषा अपनी दूसरी फिल्म आप मुझे अच्छे लगने लगे की तैयारी कर रही थीं। इस फिल्म के निर्देशक विक्रम भट्ट थे और यहीं से दोनों के बीच की नजदीकियां बढ़ीं। फिल्म की शूटिंग के दौरान ही दोनों एक दूसरे के करीब आ गए। अमीषा और विक्रम के बीच की केमिस्ट्री फिल्म की शूटिंग के दौरान ही साफ नजर आने लगी थी। विक्रम भट्ट उस समय शादीशुदा थे, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अमीषा के साथ अपने रिश्ते को निभाया। अमीषा ने भी विक्रम के शादीशुदा होने की परवाह नहीं की और दोनों खुलकर एक दूसरे को डेट करने लगे।
विक्रम भट्ट और amisha patel के रिश्ते ने खूब सुर्खियां बटोरी, खासकर इसलिए क्योंकि विक्रम शादीशुदा थे। दोनों के अफेयर के कारण विक्रम की शादी भी मुश्किल में आ गई थी। विक्रम भट्ट ने इस रिश्ते के लिए अपने परिवार से भी दूरी बना ली थी, जबकि अमीषा ने अपने करियर को दांव पर लगा दिया था। उनके इस रिश्ते को लेकर मीडिया में खूब विवाद हुआ। विक्रम भट्ट के साथ अपने रिश्ते को लेकर अमीषा ने कई बार पारिवारिक तनाव झेला। उनके माता-पिता इस रिश्ते के खिलाफ थे और इसे खत्म करने के लिए उन्होंने अमीषा पर दबाव डाला, लेकिन अमीषा ने अपने माता-पिता की बात नहीं मानी, जिसके चलते उनके और परिवार के बीच दूरियां बढ़ गईं। यहां तक कि उन्होंने अपने माता-पिता पर पैसों के गलत इस्तेमाल का आरोप लगाते हुए कोर्ट में केस तक कर दिया। इस विवाद ने उनकी पर्सनल लाइफ को और मुश्किल बना दिया। काफी विवादों और पारिवारिक मतभेदों के बावजूद अमीषा और विक्रम का रिश्ता कई सालों तक चला, लेकिन अंततः यह रिश्ता साल 2008 में टूट गया। दोनों ने अपने रास्ते अलग कर लिए। कहा जाता है कि इस ब्रेकअप के बाद दोनों ने अपने-अपने करियर पर ध्यान केंद्रित किया। ब्रेकअप के बाद अमीषा ने अपने करियर को फिर से पटरी पर लाने की कोशिश की और फिल्मों में काम करती रहीं, जबकि विक्रम भट्ट ने भी अपने निर्देशन के काम में खुद को व्यस्त रखा। दोनों ने कभी भी अपने रिश्ते के बारे में खुलकर बात नहीं की और उनकी यह प्रेम कहानी भी समय के साथ दब सी गई। amisha patel और विक्रम भट्ट की यह लव स्टोरी कई उतार चढ़ावों से भरी रही और यह उस दौर की सबसे चर्चित प्रेम कहानियों में से एक मानी जाती है। उनके रिश्ते की खासियत यह थी कि दोनों ने अपने प्यार को निभाने की कोशिश की, लेकिन परिस्थितियों ने उन्हें अलग कर दिया। amisha patel की लव लाइफ में एक और नाम जुड़ा और वह था लंदन के कारोबारी कानवपुरी का। विक्रम भट्ट से ब्रेकअप के बाद अमीषा की जिंदगी में कानवपुरी आए। दोनों की मुलाकात कुछ कॉमन दोस्तों के जरिए हुई थी और जल्दी ही उनकी दोस्ती प्यार में बदल गई। amisha patel और कानवपुरी को कई बार एक साथ देखा गया। सबसे पहले उन्हें Wills lifestyle India fashion week में एक साथ देखा गया था, जहां दोनों ने खुलेआम अपने रिश्ते का इजहार किया। इसके बाद वे कई पार्टियों और इवेंट्स में भी एक साथ नजर आए। कानवपुरी लंदन के एक सफल बिजनेसमैन थे और दोनों की जोड़ी को देखकर यही लग रहा था कि यह रिश्ता लंबे समय तक चलेगा। कानव और अमीषा के बीच की केमिस्ट्री काफी अच्छी थी और दोनों के प्यार की चर्चा मीडिया में भी खूब हुई। दोनों को अक्सर साथ में छुट्टियां बिताते और एक दूसरे के साथ समय गुजारते देखा गया। कहा जाता है कि अमीषा ने कानव के साथ अपने रिश्ते को काफी गंभीरता से लिया था और उन्हें लगता था कि शायद यह रिश्ता शादी तक पहुंचेगा। करीब दो साल तक रिलेशनशिप में रहने के बाद अमीषा और कानव के रिश्ते में दरारें आने लगीं।
दोनों के बीच कुछ मतभेद हो गए थे, जिसकी वजह से उनके रिश्ते का अंत हो गया। उन्होंने अपने ब्रेकअप को लेकर कोई सार्वजनिक बयान नहीं दिया, लेकिन धीरे धीरे वे एक दूसरे से दूर होते चले गए। कानवपुरी के साथ ब्रेकअप के बाद अमीषा ने फिर से अपने करियर पर फोकस किया और फिल्मों में वापसी की कोशिश की। कानव भी अपने बिजनेस में व्यस्त हो गए और इस रिश्ते को भुला दिया। अमीषा की लव लाइफ में कानवपुरी का नाम भी एक खास जगह रखता है, लेकिन उनका रिश्ता भी बाकी रिश्तों की तरह लंबे समय तक नहीं टिक सका। इसके बाद अमीषा का नाम प्रीति जिंटा के एक्स बॉयफ्रेंड नेस वाडिया के साथ जुड़ा। amisha patel और नेस वाडिया की लव स्टोरी बॉलीवुड के चर्चित अफेयर्स में से एक रही है। नेस वाडिया एक जाने माने बिजनेसमैन हैं और वह वाडिया ग्रुप के उत्तराधिकारी होने के साथ साथ Kings Eleven Punjab cricket team के को ओनर भी हैं। उनका नाम पहले भी बॉलीवुड की एक और फेमस एक्ट्रेस प्रीति जिंटा के साथ जुड़ चुका था, लेकिन प्रीति से अलग होने के बाद नेस वाडिया का दिल amisha patel पर आया। नेस और अमीषा की पहली मुलाकात कुछ दोस्तों के जरिए हुई थी। दोनों ने जल्दी ही एक दूसरे को पसंद करना शुरू कर दिया और अक्सर साथ देखे जाने लगे। दोनों की केमिस्ट्री भी लोगों को खूब पसंद आती थी और उनके रिलेशनशिप की खबरें मीडिया में छाने लगीं। अमीषा और नेस वाडिया का रिश्ता कई सालों तक चला। वे कई इवेंट्स और पार्टियों में साथ नजर आते थे और दोनों को लेकर ये कयास भी लगाए जा रहे थे कि शायद ये रिश्ता शादी तक भी पहुंच सकता है, लेकिन उन्होंने कभी अपने रिश्ते को पब्लिकली स्वीकार नहीं किया। अमीषा की खूबसूरती और नेस की पर्सनैलिटी दोनों की जोड़ी एक समय पर परफेक्ट मानी जाती थी। कई सालों तक रिलेशनशिप में रहने के बाद अचानक उनके रिश्ते में दरारें आनी शुरू हो गईं। कहा जाता है कि दोनों के बीच कुछ मतभेद हो गए थे, जिनके कारण वे एक दूसरे से दूर होने लगे। उनके रिश्ते का अंत काफी दुखद था और दोनों ने अपने रास्ते अलग कर लिए। ब्रेकअप के बाद amisha patel और नेस वाडिया दोनों ने कभी भी अपने रिश्ते को लेकर खुलकर बात नहीं की। नेस वाडिया बाद में भी अपने बिजनेस और अन्य अफेयर्स को लेकर चर्चा में रहे, जबकि अमीषा ने अपने करियर पर ध्यान दिया और फिल्मों में काम करती रहीं। अमीषा और नेस वाडिया की लव स्टोरी भले ही खत्म हो गई हो, लेकिन उस समय यह बॉलीवुड के चर्चित अफेयर्स में से एक थी। दोनों के अलग होने के बाद भी फैंस को हमेशा उनकी जोड़ी का इंतजार रहा, लेकिन उन्होंने फिर कभी अपने रिश्ते की बात नहीं दोहराई। amisha patel और रणबीर कपूर के बीच लिंकअप की खबरें मीडिया में काफी चर्चा का विषय बनी, लेकिन दोनों ने कभी भी इस बारे में कोई खुलासा नहीं किया। रणबीर कपूर के बढ़ते करियर के साथ साथ अमीषा और उनके नाम को लेकर कयास लगाए जाने लगे। हालांकि दोनों ने इस संबंध में कुछ भी स्पष्ट नहीं किया और चुप्पी साधे रखी। इसके बाद अमीषा का नाम पाकिस्तानी एक्टर इमरान अब्बास के साथ भी जुड़ा। इमरान अब्बास एक लोकप्रिय एक्टर हैं और दोनों के बीच की नजदीकियों को लेकर कई अफवाहें उड़ने लगीं। यह भी कहा गया कि दोनों एक दूसरे के साथ डेट कर रहे हैं और उनके बीच रोमांस चल रहा है।
हालांकि amisha patel ने इन सभी अफवाहों को बकवास बताते हुए पूरी तरह से नकार दिया। उन्होंने कहा कि उनके और इमरान के बीच कुछ नहीं है और यह सब महज मीडिया की अटकलें हैं। अमीषा ने साफ तौर पर कहा कि उन्होंने इमरान के साथ सिर्फ पेशेवर संबंध बनाए हैं और उनका कोई रोमांटिक एंगल नहीं है। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे channel star Manohar Rathore को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। तब तक के लिए जय हिंद।